हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका एक नए video में। तो दोस्तों आज इस video में हम जानेंगे कि 150 एम्पियर बैटरी को चार्ज करने के लिए हमें कितने watt का solar panel की ज़रूरत है। देखिए दोस्तों, काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग ये टॉपिक है और कई सारे लोगों ने दोस्तों इस तरह के सवाल जो है मेरे वीडियोस पे कमेंट करके पूछे हुए हैं। तो आप सभी से यही रिक्वेस्ट रहेगा कि वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना। अगर दोस्तों आपके घर में डेढ़ सौ एम्पियर की बैटरी लगी हुई है और आप solar panel परचेस करना चाहते हो तो मैं आपको बेस्ट रिकमेंड करूंगा कि आपके लिए यही solar panel जो है वो बेस्ट रहेगा। तो कितने watt का solar panel खरीदना चाहिए ये भी मैं आपको इस video में बताने वाला हूँ। तो चलिए दोस्तों, बिना टाइम वेस्ट किए इस video को हम शुरू करते हैं। उससे पहले एक छोटा सा रिक्वेस्ट है, इस video को अभी तक लाइक नहीं किए हैं तो video को लाइक ज़रूर कर दें और हमारे यूट्यूब चैनल पर अगर नए होंगे तो चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो चलिए दोस्तों, आज की इंटरेस्टिंग video हम शुरू करते हैं। तो देखिए दोस्तों, अगर आपके घर में डेढ़ सौ एम्पियर की बैटरी है और कई लोग क्या सोचते हैं कि हम बड़ा से बड़ा solar panel जो है वो परचेस कर लेते हैं और अपनी बैटरी को है जल्दी से हम फुल चार्ज कर सकते हैं और अपना लोड जो है वो हम बैटरी से हम चला सकेंगे। लेकिन ऐसा नहीं होना चाहिए दोस्तों कि आप अपने बैटरी को बहुत ज़्यादा तेज़ चार्ज करो। देखिए दोस्तों, हर बैटरी का एक लिमिट होता है कि वो मैक्सिमम कितने एम्पियर से चार्ज हो सकती है और कितने एम्पियर से डिस्चार्ज हो सकती है। सपोज दोस्तों आपके पास luminous का या फिर एक्साइड का डेढ़ सौ एम्पियर की बैटरी है तो उसका कैलकुलेशन के हिसाब से दोस्तों मैक्सिमम दोस्तों वो साढ़े सात एम्पियर से ही चार्ज हो सकती है और मिनिमम दोस्तों आप तो मिनिमम एक एम्पियर आधा एम्पियर से भी आप चार्ज कर पाओगे। अगर दोस्तों आपके पास इन्वर्टर बैटरी है, मैक्सिमम वो साढ़े सात एम्पियर से ही चार्ज होगी। आप चाहें तो दोस्तों आठ एम्पियर भी कर सकते हो, लेकिन भूल के भी उसको दोस्तों आठ एम्पियर से ज़्यादा मत कीजिएगा। अगर दोस्तों आठ एम्पियर से ज़्यादा आप उसको चार्ज करते हो अपनी बैटरी को, तो आपकी बैटरी जो है उसमें हीट का प्रॉब्लम क्रिएट होगा और आपकी बैटरी जो है वो धीरे-धीरे ख़राब हो जाएगी। तो दोस्तों आप भी यही लालच में पड़े हुए थे कि हम बड़ा सा बड़ा solar panel खरीद लेंगे और अपनी बैटरी को जल्दी से चार्ज कर लेंगे और अपना सारा लोड चला पाएंगे, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। कैलकुलेशन के हिसाब से मैक्सिमम हम साढ़े सात एम्पियर तक ही चार्ज करेंगे। जो आपकी इन्वर्टर बैटरी होती है दोस्तों, वो दोस्तों सी ट्वेंटी होती है। तो सी ट्वेंटी को क्या करते हैं दोस्तों, सी टेन और सी ट्वेंटी के बारे में अगर आपको डिटेल में जानना है तो हमने ऑलरेडी video भी बना रखा है, आप उस video को भी देख पाओगे। प्लेलिस्ट पर क्लिक करो और सारा वीडियोस आपके सामने आ जाएगा। उसमें सी टेन और सी ट्वेंटी क्या है दोस्तों, उस video को आप ढूंढ के देख पाओगे। सपोज दोस्तों आपकी बैटरी जो है वो डेढ़ सौ एम्पियर की है, तो इसको डिवाइड कर देना है ट्वेंटी से, तो यहाँ पर निकल के आता है दोस्तों साढ़े सात। तो साढ़े सात एम्पियर ये हमारा बताता है कि मैक्सिमम हम साढ़े सात एम्पियर से चार्ज हो सकते हैं अगर आपकी बैटरी जो है सी टेन है तो। इन्वर्टर कोई भी बैटरी होती है जो डेढ़ सौ एम्पियर की होती है वो सी टेन ही होती है। दोस्तों अगर आपके पास कोई solar बैटरी है जो कि सी टेन का होता है, हर बैटरी पे लिखा, उस बैटरी पर अगर solar बैटरी लिखा हुआ है, जैसे solar बैटरी का इस तरह के लिखा हुआ होता है बैटरी के ऊपर ही कि solar बैटरी है, तो वो बैटरी जो है दोस्तों वो सी टेन की होती है। तो सी टेन बैटरी क्या होता है दोस्तों, उसको दोस्तों हम 15 एम्पियर से चार्ज कर सकते हैं। सपोज दोस्तों आपके पास अभी इन्वर्टर बैटरी है तो दोस्तों आपको लिमिटेड में ही solar panel परचेस करना चाहिए। अभी फिलहाल दोस्तों आपके पास इन्वर्टर बैटरी है तब दोस्तों आपको मैक्सिमम 200 वाट का solar panel ही परचेस करना चाहिए। अगर दोस्तों आप 200 वाट का solar panel परचेस करते हो तो कंपनी का दावा है दोस्तों कि मैक्सिमम ये 10 से 11 एम्पियर तक हमें आउटपुट सप्लाई देती हैं। लेकिन दोस्तों ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता है। अगर आप मल्टीमीटर से चेक करोगे तो दोस्तों आपको कड़ी से कड़ी धूप में भी आपको वो आउटपुट सप्लाई 8 एम्पियर से ज़्यादा कभी नहीं देगा। मेरे पास दोस्तों 105 वाट का solar panel है, उसने कंपनी का दावा है दोस्तों कि 5.88 एम्पियर हमें आउटपुट सप्लाई मिलेगा, लेकिन दोस्तों 4 एम्पियर से ज़्यादा उसने कभी आउटपुट सप्लाई नहीं दिया हुआ है। हमारे घर में दोस्तों एक ampere meter हमेशा लगा हुआ होता है जो कि हमारे हर एक समय में मेज़र करते रहता है कि वो कितना एम्पियर आउटपुट सप्लाई देता है। तो इसी के हिसाब से दोस्तों मैं प्रैक्टिकली यही कहना चाह रहा हूँ कि आपको 200 200 वाट का अगर आप solar panel परचेस करते हो तो मैक्सिमम 8 एम्पियर वो आपकी बैटरी को सप्लाई देगा। तो यही बात है दोस्तों कि 150 वाट 150 एम्पियर बैटरी के लिए आप 200 वाट का solar panel परचेस कर सकते हो। उससे नीचे का भी आप कोई solar panel परचेस कर सकते हो, लेकिन दोस्तों उससे ऊपर का आपको solar panel नहीं परचेस करना चाहिए। उससे ऊपर यानी दो सौ पैंसठ वाट आता है, 225 वाट आता है, 300 वाट आता है, तो 150 एम्पियर के लिए दोस्तों मैक्सिमम 200 watt solar, यही दोस्तों आप ध्यान में रख लीजिए। दोस्तों आपके पास कोई solar बैटरी है जिस पे solar बैटरी लिखा हुआ है तो वो सी टेन बैटरी होती है। तो सी टेन बैटरी के लिए दोस्तों आप दो सौ पैंसठ वाट भी ले सकते हो, 300 वाट भी ले सकते हो, 325 वाट तक का भी ले सकते हो, क्योंकि दोस्तों उसको चार्ज होने की जो कैपेसिटी है वो 15 एम्पियर तक है। 15 एम्पियर तक उस आप उस बैटरी को, आप अपने solar बैटरी को चार्ज कर पाओगे। लेकिन दोस्तों आपके पास इन्वर्टर बैटरी है तो उसको आप साढ़े सात एम्पियर से ही चार्ज कर पाओगे। तो फ्यूचर में दोस्तों अभी आप 200 वाट का ही solar panel परचेस करें। अगर दोस्तों आपकी बैटरी की जो लाइफ है पाँच छः साल, पाँच छः साल बाद आपको बैटरी चेंज करने की ज़रूरत है, तब दोस्तों आप बैटरी को भी चेंज कर लीजिए, solar बैटरी परचेस कर लीजिए, एक्स्ट्रा में परचेस करके आप उसको ऐड कर सकते हो। सपोज दोस्तों आप अभी आपने 200 वाट का solar परचेस किया तो आप दोस्तों आप एक और solar परचेस कर सकते हो जो कि 100 वाट की होती हैं, 125 वाट की होती हैं। सो अगर दोस्तों आप 100 वाट की अलग से solar panel परचेस करते हो तो आपको 300 वाट हो जाएगा और 300 वाट जो solar है वो मिलकर आराम से दोस्तों 12 एम्पियर तक आपकी बैटरी को सप्लाई देती रहेंगी। तो दोस्तों I hope कि इस वीडियो में आपको सारा कुछ समझ में आ गया होगा। फिर भी दोस्तों अगर आपके मन में कोई सवाल है तो आप मुझे कमेंट करना बिल्कुल भी मत भूलें। तो दोस्तों I hope कि ये वीडियो आपको जरूर पसंद आया होगा। अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं की है तो लाइक ज़रूर कर दें, और दोस्तों हमारे यूट्यूब चैनल पर अगर नए होंगे तो चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब करें, क्योंकि दोस्तों इसी तरह के इंटरेस्टिंग वीडियोस हमारे चैनल पर देखने को मिलते रहते हैं। सो गाइज मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।